Hello Everyone, स्वागत है आपका आज के लेक्चर में। और आज हम डिस्कस करेंगे Remainder टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं Number System में, उसको किस तरीके से आसानी तरीके से जो है वो सॉल्व कर सकते हैं, राइट? ओके, सो पुरानी वीडियो में हमने इसके फैक्टर्स वाले क्वेश्चन जो है, सम ऑफ फैक्टर्स वाले, प्रोडक्ट ऑफ फैक्टर्स वाले, ठीक है ना, वो क्वेश्चन हमने डिस्कस किए हैं। और इसमें जो है Remainder वाले क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। ओके, बेसिक क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। देखो टाइप वन क्या है, नॉर्मल की when the numerator is positive, है ना, जैसे थर्टी फाइव बाई एट है तो इसका Remainder आप नॉर्मली निकाल सकते हो ना, थर्टी टू तक ये प्रॉपर डिवाइड हो जाएगा, Remainder कितना आ जाएगा, थ्री, ठीक है। आप देखो ये एटी टू बाई फाइव है, इसका Remainder कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, ठीक है। तो ये नॉर्मल बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। अगर मैं आपको यहाँ पे नेगेटिव साइन की बात, बात बारे में बात करें, जैसे minus twenty seven by seven है, तो इस केस में Remainder क्या आएगा, ठीक है। अब देखो Remainder नेगेटिव तो हो नहीं सकता, तो इसको दो तरीके से मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले तो आप ये देखिए कि minus twenty seven divide by seven है, ठीक है। इस चीज का मतलब है कि आप इसमें जो है और कितना ऐड करें कि ये जो है डिवाइड हो जाए, है ना। या फिर इसको आप ऐसे देख सकते हो, ठीक है, कि माइनस ट्वेंटी सेवन को जब आप डिवाइड करोगे सेवन से ना, पहले तो ऐसे नॉर्मली आप डिवाइड कर दो, ठीक है। नॉर्मली अगर डिवाइड आप करेंगे Remainder कितना आएगा, ट्वेंटी वन तक तो प्रॉपर चला जाएगा, Remainder कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा, ठीक है। सिक्स बाय सेवन आ गया इसकी शॉर्ट फॉर्म, तो माइनस सिक्स, ठीक है, माइनस सिक्स बाय सेवन आया। ओके, तो देखो सिक्स में और कितना ऐड किया जाए कि सेवन से डिवाइड हो जाए, सिक्स में और कितना ऐड किया जाए कि सेवन से डिवाइड हो जाए, वन ऐड किया होना चाहिए, ठीक है। इसलिए ऑप्शन जो है वो हमारे पास क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा इसका, ठीक है। और इसको आप ऐसे डायरेक्टली भी कर सकते हो कि ट्वेंटी सेवन में कितना ऐड कर दें कि सेवन से डिवाइड हो जाए, तो ट्वेंटी सेवन में कितना ऐड कर दें, वन ऐड कर दें, तो ये ट्वेंटी एट आ जाएगा, और ट्वेंटी एट जो वो सेवन से डिवाइड हो जाएगा, है ना। इस तरीके से आप इसको कर सकते हो जब भी नेगेटिव आए। जैसे ये वाला क्वेश्चन है, ऊपर कितना दे रखा है, minus one zero one divide by ten, ठीक है। वन जीरो वन में और कितना ऐड करें कि टेन से डिवाइड हो जाए, ठीक है, और कितना ऐड करना पड़ेगा, नाइन ऐड करना पड़ेगा, तो आंसर आ जाएगा नाइन, ठीक है, क्योंकि वन जीरो वन में जब आप नाइन ऐड करोगे तो एक सौ दस आ जाएगा, और एक सौ दस जो है वो टेन से पूरा डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। ऐसे अगर आप इसको देखें, सिक्सटी फाइव में और कितना ऐड करें कि वो ट्वेल्व से डिवाइड हो जाए, ठीक है। सिक्सटी फाइव में और कितना ऐड करना पड़ेगा, सेवन ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि सिक्सटी फाइव प्लस सेवन जो है वो सेवेंटी टू होता है हमारे पास, और सेवेंटी टू जो है वो प्रॉपरली डिवाइड हो जाता है ट्वेल्व से, ठीक है। तो ये नॉर्मल बेसिक क्वेश्चंस हैं, ठीक है। अब देखो हमारा दूसरा जो अलग टाइप है वो कौन सी, ए इंटू बी वाली, ठीक है, कि जब आपको इस नंबर इस फॉर्म में दिया हो sixty five into seventy eight divide by nine, तब Remainder कैसे निकालना है। तो सबसे पहले आप ये देखिए सिक्सटी इंडिविजुअल ले लीजिए ना, अगर आप सिक्सटी फाइव को डिवाइड करते हो नाइन से तो कितना आएगा Remainder, सिक्सटी थ्री तक प्रॉपर जाएगा, कितना आएगा, टू आएगा, ठीक है। ऐसे ही अगर आप सेवेंटी एट को डिवाइड करते हो नाइन से, ठीक है, तो सेवेंटी एट को अगर आप करें तो रिमाइंडर जो है वो कितना आएगा आपके सामने, सिक्स आएगा ना, क्योंकि सेवेंटी टू तक प्रॉपर डिवाइड हो जाएगा। तो टू इंटू सिक्स कितना हो जाएगा, ट्वेल्व। ट्वेल्व को अगर आप नाइन से डिवाइड करें रिमाइंडर कितना आएगा, थ्री आएगा, है ना, तो ऑप्शन फोर आ जाएगा इसका सही, ठीक है। ऐसे ही आप ये वाला, ये भी सेम क्वेश्चन है, ऐसे आप ये वाला क्वेश्चन भी कर सकते हो आराम से। थर्टी सेवन को अगर डिवाइड करें इलेवन से तो रिमाइंडर कितना आएगा, फोर आएगा, राइट। ऐसे ही नाइनटी एट को इलेवन से डिवाइड करें तो जो रिमाइंडर है, ठीक है, वो कितना आएगा, टेन आएगा, राइट। तो ये कितना आ जाएगा, फोर्टी। फोर्टी को अगर इलेवन से डिवाइड करें थर्टी थ्री तरफ प्रॉपर जाएगा, सेवन रिमाइंडर आ जाएगा, ठीक है। और इसको आप नेगेटिव लेके भी कर सकते हो, ठीक है। जैसे थर्टी सेवन का जो है रिमाइंडर फोर आया, नाइनटी एट, अब देखो नाइनटी नाइन ज्यादा क्लोज है, अ, नाइनटी एट के, ठीक है। तो इसमें जो है आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि, अ, माइनस वन, ठीक है ना, माइनस वन आप इसको लिख सकते हो कि नाइनटी नाइन से इसका वन का है तो माइनस वन भी इसको आप लिख सकते हो, तो माइनस फोर बाई इलेवन आ जाएगा। माइनस फोर, जब भी माइनस आता है तो आप नीचे वाला नंबर ऐड कर दीजिए, तो माइनस फोर प्लस इलेवन कितना आ जाएगा, सेवन, ठीक है। जहां फिर आप इसको ऐसे देख सकते हो कि फोर में और कितना ऐड करें कि इलेवन से डिवाइड हो जाए, फोर में सेवन और ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं इस क्वेश्चन पे, ठीक है। अगर इस क्वेश्चन में आप देखो तो रिमाइंडर जो है वो कितना आएगा हमारे सामने, नाइनटीन को वन नाइनटी टू से अगर करें तो रिमाइंडर टू आएगा, क्योंकि वन नाइनटी तक प्रॉपर डिवाइड हो जाएगा, ओके। थर्टी सेवन को अगर नाइनटीन से करें, है ना, तो इसको भी नेगेटिव लेके आप कर सकते हो, क्योंकि आपको पता है थर्टी एट जो है वो, अ, ज्यादा नजदीक है थर्टी सेवन के, ठीक है, तो इसको आप माइनस वन ले सकते हैं, ओके। वन नाइन फाइव एट, ठीक है। अब देखो बस आपको पता है नाइनटीन प्रॉपरली डिवाइड हो जाएगा फिफ्टी सेवन, तो यहाँ पे वन बचेगा, ठीक है। और वन नाइन फाइव सिक्स अगर इसको आप देखें, ठीक है, तो यहाँ पे भी आप नेगेटिव लेके कर सकते हो, क्योंकि वन नाइन फाइव सेवन ये प्रॉपरली डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे आप माइनस वन भी ले सकते हैं, ऑपोजिट भी आप चल सकते हैं, okay. So two into minus one ये आ जाएगा माइनस टू, और माइनस टू माइनस, अ, वन जो है वो टू ही आ जाएगा आपके सामने, ठीक है। तो टू बाई नाइनटीन रिमाइंडर आपका टू ही आ जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखो प्लस वाले में आपने प्लस कर देना है, मल्टीप्लाई में मल्टीप्लाई कर दोगे, प्लस वाले में प्लस कर देना है, ठीक है। जैसे इसमें अगर आप देखें तो रिमाइंडर कितना आएगा, ठीक है, थर्टी सिक्स से आपके सामने जो ज्यादा इसके क्लोज आ रहा है तो थर्टी फाइव है ये, तो माइनस वन आएगा, प्लस सेवेंटी एट की अगर हम बात करें तो इसको आप, अ, सेवेंटी टू प्रॉपरली डिवाइड होता है, इसको आप सिक्स भी ले सकते हो, या फिर आप इसको माइनस थ्री भी ले सकते हो ना, तो सिक्स ले लेते हैं, ठीक है। तो सिक्स माइनस वन कितना होता है, फाइव, राइट, सो फाइव आ जाएगा रिमाइंडर इसका, ठीक है, तो ये नॉर्मल क्वेश्चन आप कर सकते हो आराम से। तो देखो अगली टाइप के जो क्वेश्चन है वो हम इसमें डिस्कस करते हैं, जैसे फैक्टोरियल बेस्ड क्वेश्चन जो Remainder के है ना, वो कैसे करोगे आप। जैसे आपको पता है वन फैक्टोरियल वन होता है, टू फैक्टोरियल टू होता है, थ्री फैक्टोरियल कितना होता है सिक्स होता है, फोर फैक्टोरियल कितना होता है हमारे पास ट्वेंटी फोर होता है, और फाइव फैक्टोरियल कितना होता है वन ट्वेंटी होता है। ठीक है, अब देखो फाइव फैक्टोरियल और फाइव फैक्टोरियल के बाद वाले जो फैक्टोरियल्स होंगे वो टेन से प्रॉपरली डिवाइड करेंगे, ठीक है ना, प्रॉपरली जैसे वन ट्वेंटी आ गया, ठीक है, तो प्रॉपरली टेन पे डिवाइड करेंगे ना, तो उसमें तो जैसे देखो जो प्रॉपरली डिवाइड करता है उसमें Remainder तो जीरो ही आता है ना, तो उसको कंसीडर करने की जरूरत नहीं है, आप सिर्फ यहाँ तक लोगे। ठीक है, तो यहाँ तक एडिशन एक बार कर लीजिए, twenty four plus six plus two plus ये कितना आ जाएगा आपके सामने थर्टी थ्री, थर्टी थ्री को अगर टेन से डिवाइड करते हो आंसर कितना आएगा थ्री। ओके, आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, जैसे ये वाला क्वेश्चन है आपके सामने, इसको भी आप इसी तरीके से ट्राई करो, राइट। ट्वेल्व जो है किस फैक्टोरियल तक प्रॉपरली डिवाइड होता है, वन फैक्टोरियल वन होता है, टू फैक्टोरियल टू होता है, थ्री फैक्टोरियल सिक्स होता है, ठीक है, और फोर फैक्टोरियल कितना होता है ट्वेंटी फोर, है ना। तो ट्वेंटी फोर और ट्वेंटी फोर के बाद जो है वाले फैक्टोरियल इसमें ये प्रॉपरली डिवाइड होगा ट्वेल्व से, ठीक है, तो Remainder जीरो आएगा, मतलब आपको सिर्फ यहाँ तक चेक करना है। ठीक है, सो आंसर इसका कितना आ जाएगा नाइन। ओके, ऐसे ये वाले क्वेश्चन भी आप कर सकते हो। ठीक है, अब देखो इसमें यूनिट डिजिट आपने ढूंढना है ना, जो फैक्टोरियल वाले क्वेश्चन है उसमें यूनिट डिजिट हम कैसे ढूंढते हैं, राइट। अब देखो आपको पता है कि फाइव फैक्टोरियल जो है वन ट्वेंटी होता है ना, और वन ट्वेंटी होता है, फिर सिक्स फैक्टोरियल जो है वो सेवन ट्वेंटी होता है ना, मतलब फाइव फैक्टोरियल और उसके बाद की कहानी में जीरो जो है वो लास्ट में आने लगता है, मतलब आपको सिर्फ जो है पहले चार फैक्टोरियल तक जो है यूनिट डिजिट देखना है। ओके, क्योंकि बाद में तो जीरो जीरो ही आएगा। So one factorial one, two factorial two, three factorial six और फोर फैक्टोरियल कितना आएगा चौबीस। अगर आप इसका यूनिट डिजिट देखें तो यूनिट डिजिट ट्वेंटी फोर का फोर, ठीक है, इसका सिक्स, इसका टू और इसका वन, तो सिक्स प्लस फोर ये तो जीरो ही हो जाएगा, ठीक है, और टू प्लस वन जो है हमारे पास यूनिट डिजिट कितना आएगा थ्री आएगा, राइट। ठीक है, अब देखो ये क्वेश्चन कौन सा, लास्ट के दो डिजिट बताने हैं आपने इस नंबर में। ठीक है, अब देखो लास्ट के दो डिजिट बताने का क्या ट्रिक होता है, आपको हंड्रेड से डिवाइड करना पड़ता है। ठीक है, हंड्रेड से डिवाइड करके Remainder देखना होता है। तो अगर आप इसको हंड्रेड से डिवाइड करेंगे दो सौ पांच को, तो Remainder कितना आएगा पांच। एक सौ सत्रह को हंड्रेड से डिवाइड करेंगे Remainder कितना आएगा सत्रह, और चार सौ नौ को जब आप हंड्रेड से डिवाइड करेंगे नाइन आएगा। ठीक है, अब देखो लास्ट के दो डिजिट जो है वो आपने देखने हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आपके पास कितना आ जाएगा सेवन इंटू फाइव, ठीक है, ये मैं इधर लिख देती हूँ five into seventeen into nine आपके पास आ गया, लास्ट में सेवन इंटू फाइव आ गया आपके सामने। ठीक है, सेवन इंटू या फिर आप इसको अगर प्रॉपरली मल्टीप्लाई करते हो तो सेवनटीन इंटू फाइव जो है वो कितना होता है हमारे पास एटी फाइव होता है।
राइट। 85 को अगर आप 9 से मल्टीप्लाई करो, ठीक है, तो कितना आता है, 9 इंटू फाइव फोर्टी फाइव, एंड 9 इंटू एट जो है वो कितना होता है, 72, 72 प्लस 4, अ, 76, ठीक है। तो लास्ट के दो डिजिट क्या आएँगे, 65 आप ले सकते हो, आंसर 4, ठीक है। तो जब भी आपने लास्ट के दो डिजिट निकालने हैं तो उसको 100 से डिवाइड करके आपने देखना है, ठीक है। जैसे इस क्वेश्चन को आप ट्राई कीजिए, आपने लास्ट के दो डिजिट निकालने हैं, 100 से इसको डिवाइड कीजिए, कितना आएगा यहाँ पे, 103 से Remainder कितना आएगा, 3 आएगा, ओके। और यहाँ पे आप अगर आप बात करें, ठीक है, तो यहाँ पे आप इसको नेगेटिव में भी 1298 है ना, इसका 1300 है ना, 1300 ज्यादा करीब है, तो माइनस टू में भी आप ले सकते हो, ठीक है। इसमें 18700 तक हो जाएगा, 2 ले सकते हो, 1197, ठीक है, तो यहाँ पे 1200 तक हो सकता है, तो माइनस थ्री ले सकते हैं। सबको मल्टीप्लाई करके देखो कितना आ रहा है, 3 इंटू टू सिक्स, सिक्स इंटू टू, अ, जो है हमारे पास कितना है 12, और 12 इंटू थ्री कितना आ जाएगा, 36, ठीक है। सो ऑप्शन 3 आंसर आ जाएगा। गॉट इट। आगे वाले अगली टाइप के जो क्वेश्चन है करते हैं, पावर फॉर्म वाले जो क्वेश्चन होते हैं ना, जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इसमें Remainder ढूंढना है। सबसे पहले आपने ये देखना कि ये जो 37 है ना, ये जो नीचे 9 है हमारे पास, तो कैसे इसको ब्रेक करें कि 9 के मल्टीपल के करीब आए। तो 9 का मल्टीपल क्या होता है, 36, तो क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, 36 प्लस 1 की पावर 120, ठीक है, इसको डिवाइड कर देंगे 9 से। अब 36 ये प्रॉपर डिवाइड होता है 9 से, Remainder 0 आएगा, यहाँ पे 1 बचा, 1 की कोई भी पावर हो तो 1 ही आता है, तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन 4, ठीक है। आगे देखते हैं, जैसे 80 की पावर 63 है, इसको हम कैसे ब्रेक करेंगे कि 9 के मल्टीपल की फॉर्म में आए, तो 9 का मल्टीपल होता है 81, तो 81 माइनस 1 लिख देंगे 80 को, ठीक है, डिवाइड बाय 9, ठीक है, तो ये तो प्रॉपरली डिवाइड होता है 81, ये तो कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे माइनस वन की पावर 63 है ना, जब नेगेटिव की पावर ऑड हो तो नेगेटिव ही आता है, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको बताया नेगेटिव में क्या करना है, जैसे 1 है नेगेटिव का तो और कितना ऐड करें कि 9 हो जाए, ठीक है, तो 8 ऐड करेंगे आप, ठीक है, या फिर इस, आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं, माइनस वन प्लस नाइन, माइनस वन प्लस नाइन कितना होता है, 8, सो ऑप्शन बी, राइट। जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इसको हम ऊपर वाले को कैसे ब्रेक करें कि नीचे वाले 9 के कुछ ना कुछ बन जाए ये, ठीक है, तो कैसे हम इसको ब्रेक करें, चलो आइए देखते हैं। देखो सबसे पहले 2 की कौन सी पावर जो है वो 9 के नजदीक है, ठीक है, 2 की कौन सी पावर 9 के नजदीक है, तो 2 की पावर 3 जो 8 है वो 9 के नजदीक है, तो 2 की पावर 3, ठीक है, और ऊपर कितना आ जाएगा हमारे पास 31, राइट। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं 8 की पावर 31 डिवाइड बाय 9। अब 8 को कैसे ब्रेक करेंगे, 9 माइनस 1, क्योंकि नीचे 9 है, ठीक है, तो ये 9 प्रॉपरली कैंसिल हो जाएगा, माइनस वन की पावर 31 कितना आ जाएगा 1, तो Remainder हमारे पास कितना आ गया 1, ऑप्शन 4।
ठीक है, वन ही आएगा इसका Remainder, राइट। ठीक है, एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। यहाँ पे <clears throat> फाइव दे रहा है, तो सॉरी वो दूसरा क्वेश्चन था, सिक्सटी थ्री पावर थी उसकी। ठीक है, तो हमने कैसे किया था, टू की पावर पीछे होगी कैलकुलेशन इसकी, है ना। हाँ, यहाँ पे नेगेटिव पावर थी, सॉरी। ठीक है, पावर यहाँ पे नेगेटिव, क्योंकि माइनस वन की पावर थर्टी वन थी ना, माइनस वन की पावर थर्टी वन कितना होगा, माइनस वन होगा, राइट। तो माइनस वन है और नीचे नाइन है, माइनस वन बाय नाइन है ना, Remainder जो कभी नेगेटिव नहीं आ सकता, तो जैसे मैंने आपको बताया था जब भी माइनस हो तो नीचे वाला डिवाइजर ऐड कर दो, तो माइनस वन प्लस नाइन ये कितना आ जाएगा, एट आ जाएगा। ठीक है, या फिर आप इसको ऐसे देख सकते हो कि वन में और कितना ऐड करें कि नाइन से डिवाइड हो जाए, वन में एट ऐड करें। ठीक है, ये सेम टाइप का क्वेश्चन है, जस्ट पावर में चेंज है। इसका आंसर आप देखिए कितना आ रहा है। ठीक है, इसको ट्राई कीजिए। ठीक है, नहीं तो मैं यहाँ पे कर देती हूँ। यहाँ पे भी आप नीचे नाइन है, ऊपर टू है, टू की कौन सी पावर नाइन के नजदीक है, टू की पावर थ्री। ठीक है, तो इसको आप ऐसे ब्रेक करेंगे, टू की पावर थ्री। अब ये देखो सिक्सटी फाइव प्रॉपरली थ्री पे नहीं आता है ना, तो हमें थर्टी वन तक लेना पड़ेगा, सिक्सटी थ्री तक, और उसके बाद हमें यहाँ पे टू की पावर टू जो है वो एक्स्ट्रा लिखनी पड़ेगी। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे टोटल पावर सिक्सटी फाइव है, ये सिक्सटी थ्री बन रही है, ये टू बन रही है, सिक्सटी थ्री प्लस टू ये सिक्सटी फाइव बन जाएगा। ठीक है, अब देखो इस पार्ट का आंसर हमारे पास कितना आया था, इस पार्ट का जो हमने सॉल्व किया था माइनस वन आया था। ठीक है, अब देखो एक्स्ट्रा यहाँ पे कितना है, टू की पावर टू मतलब फोर एक्स्ट्रा है। ठीक है, मतलब बेसिकली हमारे पास कितना है, माइनस फोर बाय नाइन। ठीक है, तो minus four by nine, four में कितना ऐड करेंगे नाइन से डिवाइड हो जाए, फाइव ऐड करेंगे। So option three answer answer, answer आ जाएगा। ठीक है, अब देखो ये वाला क्वेश्चन करते हैं, फाइव की कौन सी पावर वन ट्वेंटी सिक्स के करीब है, फाइव की पावर थ्री है ना, क्योंकि फाइव की पावर थ्री वन ट्वेंटी फाइव होता है। ओके, ऊपर कितना आ जाएगा thirty three and this is one twenty six. इसको कैसे ब्रेक करेंगे, it is one twenty five okay upon one twenty six. ठीक है, तो वन ट्वेंटी फाइव को कैसे ब्रेक करेंगे, वन ट्वेंटी सिक्स माइनस वन। ठीक है, तो ये वन ट्वेंटी सिक्स प्रॉपरली कैंसिल हो जाएगा, Remainder जीरो आएगा। माइनस वन की पावर थर्टी थ्री कितना होता है, माइनस वन होता है, minus one upon one twenty six, remainder कितना आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव, है ना, क्योंकि वन में और कितना ऐड करें कि वन ट्वेंटी सिक्स से डिवाइड हो जाए वन ट्वेंटी फाइव, या फिर आप इन दोनों को माइनस वन को ऐड कर सकते हो वन ट्वेंटी सिक्स में। सो आंसर इज वन ट्वेंटी फाइव। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इस क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखो सेवन की कौन सी पावर जो है वो फोर हंड्रेड के या फोर हंड्रेड के मल्टीपल के नजदीक है। ठीक है, तो सेवन की पावर फोर आपको पता होगा कि टू फोर जीरो वन होती है, है ना, और ये किसके नजदीक है, चौबीस सौ, जो कि चार सौ का सिक्स्थ मल्टीपल है। ठीक है, तो आप इसको इस तरीके से ब्रेक करोगे, राइट। सेवन की पावर फोर कितना होता है, टू फोर जीरो वन, इसकी पावर हंड्रेड अपॉन फोर हंड्रेड। ठीक है, तो ऊपर वाले को ऐसे ब्रेक कर लोगे, ट्वेंटी फोर हंड्रेड प्लस वन, ठीक है, डिवाइड बाय फोर हंड्रेड, तो ये तो प्रॉपरली कैंसिल हो जाएगा फोर हंड्रेड से, यहाँ पे सिर्फ वन बचा और पॉजिटिव में वन है तो वन, राइट। तो Remainder हमारे पास कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा ऑप्शन फोर। ठीक है, ये आपको क्लिक करना पड़ेगा कि हाँ ये कैसे किया हमने, राइट। आगे देखते हैं, टू की पावर सेवेंटी सिक्स डिवाइड बाय नाइनटी सिक्स। सबसे पहले देखो टू और नाइनटी सिक्स को कैंसिल भी कर सकते हो आप, है ना। तो टू की कितनी पावर आप नाइनटी सिक्स से कैंसिल कर सकते हो, है ना। टू की पावर जो फाइव है वो थर्टी टू होता है ना। और अगर मैं इसको ब्रेक करके लिखूं सेवेंटी सिक्स को, तो मैं ऐसे ब्रेक करके लिख सकती हूँ, टू की पावर फाइव इंटू टू की पावर सेवेंटी वन और नीचे नाइनटी सिक्स। ओके, तो देखो टू की पावर फाइव थर्टी टू जो है इससे कैंसिल हो जाएगा थ्री पे। और ये याद रखना आपने कैंसिल क्या किया, आपने थर्टी टू कैंसिल किया है ना, इसको आप यहाँ पे साइड में लिख लो। ठीक है, अब देखो आपको क्या बचा, नंबर क्या बचा, टू की पावर सेवेंटी वन बाय थ्री। ठीक है, अब देखो टू को कैसे ब्रेक करें, नीचे थ्री है, टू को कैसे थ्री माइनस वन लिख सकते हो आप। ठीक है, अब देखो थ्री ये प्रॉपरली कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे माइनस वन बचा, माइनस वन की पावर सेवेंटी वन, माइनस वन आएगा। ठीक है, माइनस वन, ठीक है, रिमाइंडर कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, minus one plus three, right. पर टू राइट आंसर नहीं है क्योंकि आपने जो थर्टी टू कैंसिल किया है ना, ये टू कब आया, जब आपका नीचे जो डिवाइजर है वो थ्री है। ठीक है, पर आपको नाइनटी सिक्स पे ढूंढना है, मतलब ये जो थर्टी टू कैंसिल किया था आपने, आपको दोबारा से इससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टू को, है ना। तो two multiply thirty two, right answer कितना आ जाएगा, सिक्सटी फोर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं इस क्वेश्चन पे। ठीक है, कि आप खुद से ट्राई करना, ये भी ऐसे ही है, फाइव की कौन सी पावर फाइव हंड्रेड से कैंसिल हो जाएगी। ठीक है, उसके बाद जो है लास्ट में आपको वन ट्वेंटी फाइव से, मतलब जो भी पावर कैंसिल होगी उसको आपको मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये काफी यूनिक टाइप की क्वेश्चन है, इसका डायरेक्ट अप्रोच होता है। जब भी आपको लगे जैसे टू की पावर सेवेंटी टू है, यहाँ पे सेवेंटी थ्री है, राइट। तो देखो जब भी आपको लगे ये और ये, ये दोनों को प्राइम है, को प्राइम मतलब इनका जो इनके बीच में कुछ भी कॉमन नहीं है वन के अलावा। ठीक है, और ये जो पावर यहाँ पे सेवेंटी टू है और नीचे जो है, सपोज अगर ये पी है और नीचे पी माइनस वन आ रहा है ना पावर में अगर देखें, ठीक है, राइट, ये पी है, यहाँ पे पी माइनस वन आ रहा है, तो डायरेक्टली आप इसका आंसर जो है वो क्या लिख सकते हो, वन। ठीक है, डायरेक्टली इसका आंसर वन आ जाएगा। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सेवेंटी टू है, यहाँ पे सेवेंटी थ्री है, सेवेंटी थ्री मतलब सेवेंटी थ्री माइनस वन जो है वो सेवेंटी टू होता है। ठीक है, जैसे इस क्वेश्चन में भी देखिए ये टू और वन जीरो वन ये को प्राइम है। ठीक है, और नीचे जो है अगर इस हंड्रेड है ना, यहाँ पे पी कितना है हंड्रेड, और नीचे क्या बन रहा है पी माइनस वन। ठीक है, तो डायरेक्ट इसका आंसर जो है वन आप इसमें टिक कर सकते हैं। ठीक है, सो आज के लेक्चर में हमने रिमाइंडर जो थ्योरम है उसके क्वेश्चन हमने प्रैक्टिस किए। ठीक है, अगर कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं मुझसे। Thank you all.